जय हिंद साथियों, आज की क्लास में हम लोग ऑक्सीडेशन अभिक्रिया के प्रभाव के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसमें सबसे पहला हम देखेंगे संक्षारण या कोरोजन, उसके बाद विकृत गंधका के बारे में पढ़ेंगे। संक्षारण जो कि एक ऑक्सीडेशन प्रोसेस है, इसमें बहुत ही सिंपल सा है। संक्षारण में क्या होता है, जो भी हमारे पदार्थ होते हैं वह धीरे धीरे क्या होते हैं, डैमेज होना चालू हो जाता है और डैमेज होने के बाद फिर एक ऐसी अवस्था आ जाती है कि वह जो है काफ़ी कमज़ोर हो जाते हैं। ओके, इसको एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। इसके लिए हम आपको एक लोहे की रॉड, आप सभी लोगों ने लोहे के दरवाजे, विंडो आज सभी ने देखा होगा। आपने देखा होगा कि जो लोहे का जो विंडो या दरवाज़ा होता है वो धीरे धीरे उसका कोरोजन या संक्षारण होते होते वह डैमेज हो जाता है और एक ऐसा समय आ जाता है कि वह दरवाज़ा अपने आप ही टूट जाता है। क्लियर है? ऐसा सबने देखा होगा। तो वहाँ पे क्या होता है, जो हमारा फेरिक ऑक्साइड, सॉरी, जो हमारा आयरन होता है एफई, वह ऑक्सीजन के साथ क्रिया करके फेरिक ऑक्साइड का निर्माण करता है। ओके, फेरिक ऑक्साइड का निर्माण करता है और इसी को फेरिक ऑक्साइड को हम जंग बोलते हैं। क्लियर है यहाँ तक? आइए एक एक को देखते हैं। सबसे पहला क्या है हमारा कोरोजन। जब कोई धातु ऑक्सीजन, आर्द्रता या अम्ल के साथ क्रिया करती है, संपर्क में आती है, तो क्या होता है, धातु की एक लेयर बनती है। आपने अभी समझा, जो आयरन हमारा था उसके ऊपर एक लेयर का निर्माण हो जाता है जिसे हम जंग या रस्ट बोलते हैं, और यह रस्ट जो है परत दर परत छूटता जाता है। ओके, और उसके बाद जो हमारी मूल जो धातु होती है वह कमज़ोर हो जाती है। क्लियर है यहाँ तक? इसी को क्या बोलते हैं, संक्षारण बोलते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। इसका कुछ एग्जाम्पल यहाँ पे दिया गया है, आप देख सकते हैं। पहला है लोहे की धातुओं पर, सॉरी, लोहे की वस्तुओं पर जंग लगना, यह एक क्या है, एक कोरोजन का प्रभाव है। चांदी के ऊपर काली परत का निर्माण होना, यह भी जो है एक संक्षारण का ही उदाहरण है। तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ना, सभी किसके उदाहरण है, संक्षारण के उदाहरण हैं। इसको रोक कैसे रोक सकते हैं? संक्षारण को रोकने के लिए जो हमारे घरों में विंडो या दरवाजे लोहे के होते हैं उस पर हम क्या करते हैं, पेंट कर देते हैं। पेंट करने से क्या होता है, ये जो लेयर होती है, ये जो लेयर है मूल धातु की, वो ऑक्सीजन या जो वायुमंडल की आर्द्रता होती है उसके संपर्क में नहीं आ पाती है, जिससे कि धातु का ऑक्सीडेशन नहीं होता है और संक्षारण की प्रोसेस भी नहीं होती है। क्लियर है? तो इस प्रकार से हम कई प्रोसेस होते हैं, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं यशद लेपन, इसको वल्केनाइजेशन भी बोलते हैं।
दूसरा होता है विद्युत लेपन, विद्युत के माध्यम से धातु की परत चढ़ा देना और पेंट करके संक्षारण से धातुओं को बचाया जा सकता है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि संक्षारण कैसे होता है और इसके एग्जाम्पल और किस प्रकार से संक्षारण को रोका जा सकता है। आई होप आप सभी को ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। अब हम देखते हैं यहाँ पे विकृत गंधिता। क्लियर है? यदि आपको कोई भी पॉइंट समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज़ आप कमेंट करके कमेंट सेक्शन में वहाँ पे पूछ सकते हैं। विकृत गंधिता जो कि काफ़ी सिंपल सा शब्द है, इसमें क्या होता है आपने देखा होगा कुछ हमारे खाद्य कुछ हमारे खाद्य पदार्थ होते हैं जिनको हम काफ़ी समय तक स्टोर करके रखते हैं और जो तेली पदार्थ होते हैं उन्हें ऐसा करके हम काफ़ी समय तक रख सकते हैं यदि इन्हें ऑक्सीजन से बचाया जाए। ठीक है, जैसे आपका चिप्स का जो पैकेट होता है, आपने देखा होगा चिप्स का पैकेट काफ़ी समय तक जो है आपकी जो मार्केट होती है वहाँ पे उसको हम रख करके सेल कर सकते हैं। क्लियर है? तो यदि हम उसको खुले में रख दें तो वह ऑक्सीजन के साथ क्या करेगा, ऑक्सीजन की एक प्रोसेस होगी, ऑक्सीडेशन की प्रोसेस होगी और फिर वह क्या हो जाएगा, बेकार जाएगा, उसमें डिफरेंट टाइप की गंध आना स्टार्ट हो जाएगी और उसी को क्या बोलते हैं, विकृत का सीधा सा मतलब है, आप समझ जाइएगा, विकृत गंधिका, इसको तोड़ के पढ़ेंगे, विकृत का मतलब डिफ़ॉल्ट, गंधिता का मतलब उसके आ, जो खुशबू या जो भी गंध है उसमें क्या हो जाए, परिवर्तन हो जाए। समझ रहे हैं ना? विकृत गंधिता किसी भी खाद्य पदार्थ या कोई भी वसायुक्त पदार्थ हो उसके स्वाद या गंध में क्या हो जाए, परिवर्तन हो जाए, विकृति आ जाए, डिफ़ॉल्ट आ जाए, उसे क्या कहेंगे, विकृत गंधिता कहेंगे। ऐसा होगा कब? ऐसा ऑक्सीडे ऑक्सीडेशन की प्रोसेस के कारण होगा। ऑक्सीडेशन कब होगा? जब वह ऑक्सीजन के साथ क्रिया होगी। ठीक है, ऑक्सीडेशन के लिए क्या हमें आवश्यकता है, ऑक्सीजन की। समझ गए? इस प्रकार से आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। आइए पॉइंट देख लेते हैं। विकृत गंधिता वसायुक्त, जैसे आपके जो आलू के चिप्स होते हैं उनको यदि तेल में तल दिया जाए तो कैसे हो जाएंगे, वो वसायुक्त हो जाएंगे। वसायुक्त ऐसा कह सकते हैं जो वसा से रिलेटेड हमारी वस्तुएं होती हैं। और तेली खाद्य सामग्री जो अभी हमने बताया, आपके आलू के चिप्स को तेल में तल दिया जाए आदि क्या हो, वायु के संपर्क में आने पर उपचयित हो जाते हैं, यानी कि इनका एक ऑक्सीडेशन हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है, इनके स्वाद और गंध में परिवर्तन हो जाता है। इससे ही क्या हम बोलेंगे, विकृत गंधिता बोलते हैं। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। इसको कैसे रोक सकते हैं?
इसको, इसके क्या-क्या उपयोग हैं, आइए इनको देखते हैं। सबसे पहला आपको यही समझना है कि जो चिप्स का पैकेट होता है, जो चिप्स का पैकेट होता है, जो आपका चिप्स का पैकेट होता है, चिप्स के पैकेट में आपने देखा होगा, चिप्स को खोल, पैकेट जब हम खोलते हैं तो उसमें चिप्स बहुत कम होता है, लेकिन बाहर से जब पैक रहता है तो लगता है कि उसमें बहुत सा चिप्स रहता है। बाकी मटेरियल क्या होता है, उसमें नाइट्रोजन की जो नाइट्रोजन गैस होता है उसको भर दिया जाता है, जिससे क्या होता है, नाइट्रोजन ऑक्सीजन के साथ ऑक्सीजन को निकाल करके वहाँ पे नाइट्रोजन का नाइट्रोजन गैस इंटर करा देते हैं, भर देते हैं, जिससे कि वहाँ पे ऑक्सीडेशन नहीं हो पाता है। और हमारा जो चिप्स का पैकेट है, जो भी उसके अंदर चिप्स बनाना का चिप्स हुआ या आपका आलू का हुआ, वो सभी काफ़ी समय तक चलता रहता है। क्लियर है? तो यहाँ पे कुछ पॉइंट हैं जिनको हम देख सकते हैं। पहला यहाँ पे जो हमारे एंटीऑक्सीडेंट होते हैं उनका उपयोग करके हम विकृत गंधता को आप इसका इसको रोका जा सकता है। पहला है वायुरोधी बर्तन में खाद्य सामग्री रख करके हम क्या करें, जो भोजन है उसे ऐसे बर्तन में रखें जहाँ पे वायु ना पहुँच सके, तो काफ़ी समय तक उसको हम बचा करके रख सकते हैं। अगला है वायु के स्थान पे नाइट्रोजन गैस का स्थान परिवर्तन कर दिया जाए, जैसे अभी हमने चिप्स के बर्तन में आपको बताया, चिप्स चिप्स में बताया सॉरी। अगला है शीतलन द्वारा यदि हम किसी खाद्य सामग्री को एक मेंटेन टेम्परेचर पे रखते हैं तो उससे काफ़ी समय तक हम उसे यूज कर सकते हैं। तो इस प्रकार से यह हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम लोग यहाँ पे प्रश्नावली के बारे में क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे, जो कि हैंड राइटिंग नोट्स के माध्यम से हम देखने वाले हैं। तो आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।